हेलो दोस्तो नमस्कार सब्सक्राइब कर लेना तो ऐसे इंट्रेस्टिंग उड़े आप लोगो को देखने को मिल जाएंगे आप चाहो तो स्टॉक मार्केट क्लासेश को भी फॉलो कर सकते हो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है अभी कि अगर मैं बात करूँ तो आप लोग देख सकते दो वीडियो अपलोड हो चुके उसको भी आप चाहो तो निचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिये उसको आप देख सकते हो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले ओवेसली मैं थोड़ा सा इस वीडियो के बारे में बात करना चाहूंगा जो कि बहुत सारे लोग पूछ रहे हैं जो कि बिल्कुल सही है सर यह तो एक मेथड़ालोजी है जिसको हम लोगों को फॉलोई करना पड़ेगा बट एक सकते हैं यहां पर लिखा हुए फिरी फ्लोट से मार्केट कैपिटलाजेशन से कैलकुलेशन होता है बट जो एक्सपर्ट ने भी कहा था वह यही कहा था कि एक दिन ऐसा आएगा कि जो कैलकुलेशन होते हैं जहां पर गैप बहुत ज्यादा हो जाएगा मतलब फॉर्स्ट नंबर का एंड सेकेंड नंबर का अगर हम लोग कंपनी देखते हैं वह मेथड़ोलोजी से अगर हम लोग देखें तो यहां पर बहुत जबरदस गैप देखने को मिलेगा मतलब 14 परसेंटेज अगर हम लोग बात करें यहां पर लगब साड़ेनों परसेंटेज 14-9.5 अग तो यहां अभी हम लोग को यहां पर देखने को मिल रही है कि एक स्टॉक शायद से पूरे मार्केट को भी यहां पर चला सकता है तो इसलिए यह वीडियो था वो लास्ट में मैंने बनाया था तो बहुत सारे लोग जो पूछ रहते है वो त्याड़ोलोजी सही होता है बिल हम लोग बात करें यहां पर गिरावट होती है फिर भी वो यहां पर हम लोग को इंडेक्स में देखने के चांसे कम हो जाएगी तो इसलिए मैंने लास्ट वीडियो में भी यह खा कि अगर मार्केट में अभी कुछ भी मूव आता है तो आप लोग ज़रूर साइड में चेक सकते डिक्सन टेक्नोलोजी यह जोस्तों आज के दिन भी जबरदस यह चाया हुआ है आप लोग देख सकते आठ हजार के उपर यह लगबग जा चुका था बहुत ही जबरदस रही आई थी वहां से करेक्शन आया है हम लोग कह सकते प्रॉफिट बुकिंग ज़रूर हो सकत मैंने यह कहा था कि कंपणी के प्राइस के उपर मत जाना क्या पता कल यह 59,000 का हो गया तो क्योंकि कंपणी का बिजनेस क्या है वो मैटर करता है उसके प्राइस नहीं अगर कंपणी अच्छी रहेगी तो वह अच्छा आगे ही जाएगा और सेम सिचुएशन आप लोग को क यह भी का है कि अभी वो एक्सपोर्ट करना शुरू कर देगी जो कि आज इनके मैनेजमेंट ने कॉमेंटरी भी दी थी जो बहुत ही शांदर है और सबसे खास बात कल के दिन इस कंपणी के कॉटर वन के नंबर आने वाले है तो ज़रूर देखना है हम लोग को कि कंपणी नंबर केशे पेश करेगी अभी उम्यदे बहुत ही ज़्यादा बढ़ चुके जिस टाइप का स्टॉक यह पर पर्फॉर्मंस दिये आज भी आप लोग देख सकते इसका चार्ट पेटन पार्च दिन पहले भी चेक कर सकते हो चार्ट पेटन जबरदस यहां पे रैली ही दोगे क्यों महेंगा ही देखेगा कंपनी की जो पोटेंशियल होता है वो कभी उसके प्राइस के उपर नहीं होता है इसका बेस्ट एक्जामपल में आपको MRF का शेर का दिया था कुछ लोगों को MRF का शेर 1000 पे महेंगा लगता था फिर 2000 पे फिर 20,000 पे 30,000 पे आज वो कि नजरे रखनी है तो हम लोगों को बहुत कुछ देखने को मिलेगा 3 औगस्ट की बात करें तो 37% मतलब आज एक की दिन की बात करें हम लोग यहापे डिलेवरी जुटा थी वे देखने को मिली है तो चलिए दोस्तों Dixon Technologies देख लेते कि कि कल के दिन के बाद यहापे मतलब और क्या कल performance यहाँ पर हो सकता है, उसके बाद अगर हम लोग बात करें, FMCG का एक ऐसा stock जो कि मैंने आपको कभी भी recommend नहीं किया, in fact मैंने एक दो बार वीडियो भी बनाये थे, कि इस stock से थोड़ा सा आप लोग चाहो, तो दूरी बना की रख सकते हो, और उसका नमें गोदरेच Consumer Product Limited, यह जो कंपनी खराब नहीं है, बट इनके जो competitors है, वो बहुत ही शांदार performance, देरे 697 के आसपास देखने को मिल रहा है, इसका अगर मैं चार्ट पेटन आपको दिखा दू, चे मैने का, बहुत ही शांदार देखने को मिल रहा है, उसी के साथ साथ अगर मैं इसका return profile दिखा दू, एक साल का, तो वो भी आप देख सकते हैं, टॉप पे ज़रूर है कि company almost recover हो चुकी है, बट अगर आप इनके competitor देखोगे, तो बहुत ही शांदार रिकवर करके आगे बढ़ चुके हैं, यह भी मैंने एक वीडियो में cover किया था कि आप लोगोंने share बेचना नहीं चाहिए, तो उसमें भी यह मैंने stock cover किया था, कि आपको loss में बेचना नहीं है, आप इसको hold कर सकते हो, बट अगर हम लोग इनसके competitor देखे, FMCG वाले, वो बहुत ही तेज है, comparatively यह stock थोड़ा पीछे रह चुका है, तो यहाँ पर कल share में जबरदस गिरावट आ सकते हैं, अगर Q1 के numbers इंचे अच्छे नहीं आते तो, क्यूकि इनके competitors हैं, उन्होंने comparatively अच्छा result दिया है, बिटानिय की बात करें, वो भी FMCG की है, लगबग 118% तक यहाँ पे numbers हम लोग को शांदर, मतलब इतना जबरदस profit हम लोग को देखने को मिला था, तो यही देखना है कि यह company का performance कैसे रहेगा, तो गोद्रेच consumer product के उपर आप लोगों की नजरे रहनी चाहिए, अगर हम लोग बात करें, आज के दिन result के पहले, यहाँ पे क्या माहोल है, तो लगब 45%, बहुत ही शांदर deliveries, उससे भी ज़्यादा 46% ही कह सकते हैं, यहाँ पे उटाती हुए हम लोगों को देखने को मिली है, तो चलिए दोस्तों, यह तो stock होगे, इसके उपर भी focus रखना ह गुजरात गैस, बहुत ही जबरदस popular stock, गैस सेक्टर में, हाला कि आप सबी लोग पते हैं, हम लोग गैस में IGL एंड MGL में ही जादा रहते हैं, क्योंकि वो dev free company भी है, और performance भी अच्छा रहते हैं, IGL तो बहुत पूरानी company है, तो आप लोग ज़रू आपे बने रह सकते हो गुजरात गैस का result कैसे आएगा कल यही देखना है, बट result से पहले एक शांदर rally हम लोग को देखने को मिल रहे हैं, अलग-अलग news भी होते हैं, खबरे भी होते हैं, उसको हम लोग award नहीं कर सकते हैं, बट result से पहले लगबख हम लोग को 15 points से भी ज़्यादा की jump, 5.45, लग गुजरात गैस अपनी number कैसे पेश करेगा, अभी तक के chart pattern अगर आप लोग देखोगे, तो 6 मैने के नुसार हम लोग को बहुत ही कुछ हद तक हम लोग को जो गिरावट थी वहाँ से हम लोग को recover होते हुए, देखने को मिले है, आप लोग chart pattern यहापे देख सकते हो, March में ब स्टॉक के उपर आ जाते हैं, तो P.I. Industries, बहुत ही गजब का स्टॉक है, 1800 के उपर अभी हम लोग को जाते हुए देखने को मिला है, बहुत ही शांदार स्टॉक है, इससे रिलेटेड में ने डीटेल में वीडियो भी बनाया था, तभी यह स्टॉक बहुत ही सस्ता था, पं अच्छे नंबर्स दिये हैं, इनके ही सेक्टर्स के तो अच्छा का सा पर्फॉर्मस यह भी कंपनी दे सकते हैं, यही अनुमान हम लोग को देखने को मिल सकता है, इसलिए रिजल्ट के पहले जबरदस तेजी यहां पर देखने को मिली है, थर्ड अगस्ट की बात करें, त और टाटा नमक आप लोगों ने सुनाई होगा, तो इस कंपनी के पर आप लोगों ने फोकस रखना है, धाईसो के आसपास थे जब ही मैंने वीडियो बनाया था, आज 435 पे चल रहा है, यही कहना चाहूंगा, यह कंपनी लॉंग टर्म के लिए बिल्कुल अच्छी कंपन के से, so 43.5% की हम लोगों को डिलिवरी परसेंटेज यहाँ पर देखने को मिल रहा है, so इस सारे कंपनीज हैं दोस्तों, जो कि कल के दिन हम लोगों को यहाँ पर देखने को मिलने वाले, और भी कुछ कंपनीज है, जैसे की जेटकिट इंडिया, जो कि आप लोग यहाँ प कंपनी के रिजल्ट शायद से कल अच्छे आ सकते हैं, आज आप इसका चार्ट पेटन भी देख सकते हैं कि कि इस तरीके से यहाँ पर हम लोगों को तेजी देखने को मिल रही है, जिससे हम लोग अंदाज है यहाँ पर लगा सकते हैं, ओरिजिनल पिचर क्या रहेगा, यह तो कल के दीन हम लोगों को पता चल जाएगा, लॉंग टर्म का चार्ट पेटन देखें तो यहाँ पर बहुत ही जबरदस गिरावट आप लोगों को देखने को मिलेगी, यह आप लोगों ने फोकस रखना है, कोई भी स्टॉक्स में, मतलब बहुत सारे लोगों को ऐसा वाले है, रिजल्ट्स तो आने वाले, याद रखना कमपनी की रिजल्ट यह उनका भवीत अव्य तय करते हैं, जैसे की बोलते हैं एक स्टुडेंट पढ़ाई करता है, पुरे साल भर तक, उसके बाद उसके रिजल्ट बढ़ताते हैं कि उन्होंने क्या एक्चुल में पर तब सब खेल सामने आया था, तो रिजल्ट का दिन बहुत इंपोर्टन देता है, यूजली रिटेल निवेशक इनको इतना जादा महत्वन नहीं देते हैं, इन्फेक्ट यह सबसे इंपोर्टन दिन होता है, क्योंकि अगर वो कमपनी रिजल्ट अच्छे देती हैं, तो हम लोग ज़रूर, लोग टम की हम लोग शेरोल्डर्ज है, आप सब भी लोग पता है, हम लोग निवेशक है, तो हम लोग उसका सिगनेल यहाँ पर ग्रीन दे देते हैं, एंड हम लोग उसको कंटिन्यू कर लेते हैं, तो यह बहुत इंपोर्टन दोता है, रिजल्ट का दिन कि कमपनी का परफॉर्मंस, आगे की जर्णी कैसे रहेगी, इसके बारे में हम लोग को यहाँ पर अंदाजा आ जाता है, तो आयो पशा करता है दोस्तों, यह सारे स्टॉक्स के उपर आप लोग भी नज़र रखोगे, वाच लिस्त यहाँ पर बना लोगे, इवन दो वो श